Good evening MCSA channel में आपका स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे और इन्जॉय के साथ पढ़ रहे होंगे। जैसे कि आप लोग सर और मैम का क्लास एंजॉय के साथ पढ़ते हैं, उसी प्रकार आप लोग साइंस का क्लास भी एंजॉय के साथ पढ़ रहे होंगे। अभी तक हम लोग साइंस के कई चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, जैसे जीव विज्ञान की शाखाएँ, वर्गीकी, जैव विकास, मानव संरचना, ब्लड से संबंधित विटामिन और पोषण। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को सभी क्लास समझ में आए होंगे और आप लोग सभी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पा रहे होंगे। तो आप लोग ऐसे ही इसी क्रम में मेहनत करते रहिए, एक दिन आप लोग ज़रूर सफल हो जाएंगे। और आप लोग वीडियो को सीरियसली देखा करें और वीडियो के लास्ट में कमेंट ज़रूर किया करें कि आप लोग का कितना क्वेश्चन सॉल्व कर पाए हैं, कितना क्वेश्चन आप लोग का सही हो पाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रोटीन और वसा दोनों की प्रचुरता है। पहला ऑप्शन नारियल में, सेकंड मूंगफली में, थर्ड है सोयाबीन में, फोर्थ है सूरजमुखी में। तो आपको बताना है कि इनमें से किसमें प्रोटीन और वसा दोनों पाया जाता है। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो मूंगफली जो होता है इसमें प्रोटीन, वसा और शर्करा पाई जाती है। मूंगफली में जो है प्रोटीन की मात्रा मांस की तुलना में 1.3 गुना होता है और अंडों में टू पॉइंट मांस में मांस की तुलना में जो है 1.3 गुना और अंडों की अंडों की गुना में जो होता है ये 2.5 होता है और फलों में 8 गुना होता है। तो मूंगफली हमारे लिए कितना आवश्यक है आप देख सकते हैं। मूंगफली में जो प्रोटीन होती है वो मांस की तुलना में 1.3 गुना और अंडों की तुलना में 2.5 गुना और फलों से ये 8 गुना अधिक होता है। और यदि हम 100 ग्राम कच्ची मूंगफली लेते हैं तो 1 लीटर दूध के बराबर प्रोटीन हमको प्राप्त हो जाता है। और मूंगफली में जो प्रोटीन होता है वो 25.3% होता है और फैट जो फैट या वसा जो होता है वो 48.1 होता है। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर 2 जो है राइट हो जाएगा, मूंगफली। मूंगफली हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है, इसीलिए मूंगफली का सेवन ज़रूर करें, क्योंकि मूंगफली में मांस की मांस और अंडा और फलों का ही प्रोटीन पाया जाता है। मांस की तुलना में 1.3 गुना, अंडों अंडों की तुलना में 2.5 गुना और फलों से 8 गुना अधिक प्रोटीन मूंगफली में मिलता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे शरीर में कितने प्रकार के प्रोटीन अणु पाए जाते हैं? पहला ऑप्शन चालीस हज़ार से साठ हज़ार, सेकंड है पचास हज़ार से एक लाख, थर्ड है पचास हज़ार से नब्बे हज़ार, फोर्थ है तीस हज़ार से साठ हज़ार। तो आपको बताना है कि हमारे शरीर में कितने प्रकार के प्रोटीन अणु पाए जाते हैं। तो जल्दी से आंसर दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो जीव कोशिकाओं में जो उपस्थित विलेयों के अणुए होते हैं वे प्रोटीन के अणु संख्या में ही नहीं बल, बल्कि संरचनात्मक और कार्यात्मक विविधता में भी सबसे अधिक होते हैं। और भार में सजीव कोशिका का लगभग चौदह परसेंट भाग और मृत व सूखी कोशिका की लगभग 50 परसेंट भाग प्रोटीन होता है। प्रत्येक कोशिका में हजारों प्रकार के प्रोटीन्स के अणु होते हैं और जो हमारे शरीर में पचास हज़ार से एक लाख प्रकार के प्रोटीन अणु पाए जाते हैं। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये राइट हो जाएगा। पचास हज़ार से एक लाख प्रकार के प्रोटीन अणु हमारे शरीर में पाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रोटीन का नामकरण किसने किया था? आपको बताना है प्रोटीन का नामकरण किसने किया था। पहला ऑप्शन है ब्राजीलियस, सेकंड है मूल्डर, थर्ड है एक व दो दोनों, फोर्थ है ना तो एक ना तो दो। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो प्रोटीन की जो खोज हुई थी वो सन 1838 में जॉन जैकब वर्जिलियस और राडर्स जोहान्स मुल्डर ने की थी। इन्होंने प्रोटीन के बारे में पहले खोज की, फिर उस पर एनालिसिस किया, जिसके बाद पता चला कि सभी प्रोटीनों का एक ही फार्मूला होता है जिसमें कार्बन, कार्बन 400, हाइड्रोजन 620, नाइट्रोजन 100 और ऑक्सीजन 120 और पी एक, फास्फोरस एक, सल्फर एक। ये उसका फार्मूला होता है, एक ही फार्मूला सबका होता है। और जॉन जैकब वर्जिलियस ने खोज के बाद इसका नाम प्रोटीन रखा। प्रोटीन जो है अमीनो एसिड की एक लंबी श्रृंखला है। अमीनो एसिड जो है पृथ्वी पर उत्पन्न होने वाला पहला जैव अणु है और प्रोटीन की जो इकाई होती है वो अमीनो अम्ल होती है। प्रोटीन जो होता है ये अणुओं का एक जटिल समूह है जो शरीर में सभी कार्यों को करता है और प्रोटीन एक प्रकार का पोषक तत्व है जो एमिनो एसिड से बनता है। प्रोटीन शरीर में विकास के लिए भी कार्य करता है और प्रोटीन के ही बाल, नाखून, हड्डी, मांसपेशियां भी बनी होती हैं और शरीर के जो ऊतक और अंगों को आकार देने का कार्य भी प्रोटीन करता है। तो इस प्रकार कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। ब्राजीलियस और मोल्डन ने प्रोटीन का नामकरण किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रोटीन में नाइट्रोजन लगभग कितना प्रतिशत होता है? प्रोटीन में नाइट्रोजन की मात्रा बताना है कितना परसेंट होता है। सोलह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो प्रोटीन का जो संयोजन होता है उसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होता है और इसके अतिरिक्त 16% नाइट्रोजन भी होता है। और यही नहीं, इसमें गंधक भी होता है, फास्फोरस भी होता है, आयोडीन और लौह आदि के भी अंश पाए जाते हैं। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, सोलह परसेंट। प्रो, प्रोटीन का जो संयोजन होता है उसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अणु होते हैं और इसके साथ साथ नाइट्रोजन के भी अणु होते हैं और गंधक भी पाए जाते हैं, फास्फोरस, आयोडीन और लौह आदि के भी अंश पाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कौन से अमीनो अम्ल किशोरों के लिए अनिवार्य किंतु वयस्कों के लिए अननिवार्य है, अनिवार्य होते हैं? पहला option arginine, second option histidine, third option एक व दो दोनों, फोर्थ ऑप्शन ना तो एक ना तो दो। तो आपको बताना है कि कौन से इसमें से अमीनो अम्ल हैं जो किशोरों के लिए अनिवार्य हैं बल्कि बड़ वयस्कों के लिए अननिवार्य हैं। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो प्रकृति में हमारे 20 से 22 प्रकार के अमीनो अम्ल पाए जाते हैं और स्तनियों में इनमें से 10 दस ही जो हैं जो शरीर में बनते हैं और 10 अमीनो अम्ल को हमको बाहर से लेना पड़ता है, इसीलिए इनको अननिवार्य और अनिवार्य कहते हैं। तो जो मानव शरीर में 10 पाए जाते हैं वो नॉन एसेंशियल होते हैं, मतलब अननिवार्य होते हैं, और जो 10 बाहर से हमको लेना पड़ता है वो अनिवार्य अमीनो अम्ल होते हैं, उसे एसेंशियल कहते हैं। तो इस प्रकार बीस बीस या बीस से बाईस प्रकार के प्रकार के अमीनो अम्ल हो गया है प्रकृति में। तो जो नॉन एसेंशियल हैं, जो अन अनिवार्य हैं, वो अमीन अमीनो अम्ल के नाम इस प्रकार हैं, जैसे alanine, asparagine, aspartate, cysteine, glutame glutamate, glutamine, glycine, proline, serine, tyrosine. तो ये आपके नॉन एसेंशियल अमीनो अम्ल हैं। और जो एसेंशियल अमीनो अम्ल हैं वो arginine, histidine, isoleucine, leucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan और वैलिन है। तो इस प्रकार आपके टोटल 20 अमीनो अम्ल हो गए। और जो अर्जिनिन और हिस्टिडीन जो है ये किशोरों के लिए अनिवार्य होते हैं, परंतु वयस्कों के लिए शरीर में शरीर में नहीं बनते हैं, ये गैर अनिवार्य हो गए, अनअनिवार्य। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट होगा? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। अर्जिनिन और हिस्टिडीन जो है ये अमीनो अम्ल किशोरों के लिए अनिवार्य है, किंतु वयस्कों के लिए अन अनिवार्य है, मतलब नॉन एसेंशियल है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रकृति की नाइट्रोजन के जीव तंत्र में प्रवेश के लिए कौन सा अमीनो अम्ल प्रवेश द्वार का काम करते हैं? आपको बताना है इनमें से कौन से हैं जो अमीनो अम्ल में प्रवेश द्वार का कार्य करते हैं। पहला ऑप्शन है ग्लूटेमेट, सेकंड है ग्लूटामिन, थर्ड है इलास्टिन, फोर्थ है कैरोटीन। कूट की सहायता से आंसर देना है, केवल एक तीन, केवल दो चार, केवल एक दो, उपर्युक्त सभी। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो ये जो ग्लूटेमी ग्लूटेमेट और ग्लूटामिन, ये जो दोनों अमीनो अम्ल है, ये दोनों अमीनो जो है ये अनअनिवार्य अमीनो अम्ल है जो शरीर में बनते हैं। और किसी यौगिक के अणु से अमीनो समूह को हटाना डीएमिनेशन और अमीनो समूह को एक अणु से दूसरे अणु में स्थानांतरित करना ट्रांसएमिनेशन कहलाता है। और मनुष्य सहित सभी स्तनियों में अन अनिवार्य अमीनो अम्ल का संश्लेषण ट्रांसएमिनेज एंजाइम की सहायता से अनिवार्य अमीनो अम्ल से ट्रांस एमिशन द्वारा ही होता है। इसी प्रकार जो है अमीनो अम्ल से अन्य नाइट्रोजनी जैविक अणुओं का संश्लेषण भी ट्रांस एमिनेशन द्वारा होता है। इसमें ग्लूटेमेट और ग्लूटेमिक अम्ल मध्यस्थता का काम करते हैं। तो इस प्रकार जो प्रकृति की नाइट्रोजन के जीव तंत्र में प्रवेश करने के लिए ग्लूटेमेट और ग्लू ग्लूटामिन जो है ये प्रवेश द्वार का काम करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा? आपका ऑप्शन नंबर तीसरा जो है राइट हो जाएगा। एक व दो दोनों राइट है। ओके, तो आपको पता चल गया होगा कि प्रकृति की नाइट्रोजन के जीव तंत्र में प्रवेश के लिए ग्लूटेमेट और ग्लूटामिन अमीनो अम्ल जो है प्रवेश द्वार का कार्य करते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दाल में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? आपको बताना है दाल में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है। ग्लूटेलिन, प्रोलेमीन्स, कोलेजन, इलास्टिन। तो जब जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो ग्लूटे ग्लूटेलिन जो है ये गेहूं और चावल में पाई जाने वाले प्रोटीन है, गेहूं और चावल में। प्रो, प्रोलेमीन्स जो है ये आपके दाल में पाए जाने वाले प्रोटीन है। और कोलेजन जो है ये तंतु में संयोजी ऊतक के निर्माण में प्रयुक्त होता है। और कोलेजन जो है अस्थि और कार्टिलेज के आधार पर पदार्थ का निर्माण भी करते हैं। और इलास्टिन जो है यह भी एक तंतुमय प्रोटीन है जो लिगामेंट्स व रुधिर वाहिनियों के पीते पीले ऊतक में मिलता है। ये जो होता है ये तंतुमय प्रोटीन है जो लिगामेंट और रुधिर वाहिनियों के पीले ऊतक में मिलता है। तो आपको आंसर पता चल गया होगा कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये राइट हो जाएगा। प्रोलेमीन्स जो है दाल में पाई जाती है, दाल में पाई जाने वाले प्रोटीन जो है प्रोलेमीन्स है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है? पहला है जिन, सेकंड है ग्लाइडिंग, पहला है जिन मक्का में पाए जाने वाला प्रोटीन, सेकंड है ग्लाइडिंग गेहूं में पाए जाने वाला प्रोटीन, थर्ड है ग्लोबिन अंडे में पाए जाने वाला प्रोटीन, फोर्थ है केसिन दूध में पाए जाने वाला प्रोटीन। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। तो जिन जो है ये मक्के में पाए जाने वाला प्रोटीन है, ये आपका राइट है। ग्लाइडिंग जो है ये गेहूं में पाए जाने वाला प्रोटीन है, ये भी आपका राइट है। और ये ग्लोबिन अंडे में पाए जाने वाला, तो ग्लोबिन जो होता है ये रुधिर में पाए जाने वाला प्रोटीन होता है जो हीमोग्लोबिन के रूप में ऑक्सीजन का संवहन करता है, तो ये आपका गलत हो गया। और अंडों में जो पाए जाने वाला प्रोटीन होता है वो ग्लो ब्यूलिन होता है, ग्लो ग्लो ब्यू ब्यूलिन होता है।
ये अंडों में पाया जाता है, ग्लोब्यूमिन। और ग्लोबिन जो होता है ये रुधिर में रुधिर में पाए जाने वाले प्रोटीन है जो ऑक्सीजन का संवहन करता है। और केसिन जो है दूध में पाया जाने प्रोटीन है। तो आपका कौन सा ऑप्शन गलत हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ये रॉन्ग हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रेशम तथा मकड़ियों के धागे का निर्माण करने वाला प्रोटीन है। पहला ऑप्शन केराटिन, सेकंड है कोलेजन, थर्ड है इलास्टिन, फोर्थ है फाई फ्राइबोइन। तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। केरल तथा के रेशम तथा मकड़ियों के धागे का निर्माण करने वाला प्रोटीन कौन सा है? तो जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो देखते हैं केराटिन जो होता है ये त्वचा, बाल, नाखून, सींग तथा जानवर के खुर का निर्माण करने वाला प्रोटीन है। कोलेजन जो है ये तंतु में संयोजी ऊतक है ऊतक है और कोलेजन जो है अस्थि तथा कार्टिलेज के आधार पदार्थ का निर्माण करते हैं। और इलास्टिन जो है, इलास्टिन भी यह भी एक तंतु में प्रोटीन है जो लिगामेंट और रुधिर वाहिनियों के पीले ऊतक का निर्माण करते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है ये रेशम तथा मकड़ियों के धागे का निर्माण करने वाला प्रोटीन जो है फ्राइबोइन है। ओके, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस विटामिन का आवश्यकता से अधिक मात्रा का यूरिन के साथ उत्सर्जन होता रहता है? पहला ऑप्शन वसा में घुलनशील विटामिन, सेकंड है जल में घुलनशील विटामिन, थर्ड है एक व दो दोनों, फोर्थ है ना तो एक ना तो दो। आपको बताना है इनमें से कौन सा विटामिन है जो यूरिन के साथ अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता रहता है। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो जल में घुलनशील जो विटामिनों की आवश्यकता से अधिक मात्रा में मूत्र के साथ उत्सर्जन होता रहता है और शरीर में इसका विशेष संचय इसीलिए नहीं हो पाता है और हमको प्रतिदिन भोजन में ग्रहण करना पड़ता है। जल में घुलनशील जो विटामिन होता है वो यूरिन के साथ उत्सर्जन होता रहता है और शरीर में ये इकट्ठा नहीं हो पाता है और हमको इसके लिए प्रतिदिन इसको हमको ग्रहण करना पड़ता है। और जबकि जो वसा में घुलनशील विटामिन होता है ये यूरिन के साथ उत्सर्जित नहीं होता है और ये वसा ऊतकों में कुछ समय तक संचित भी रहता है, जिसके कारण हमको प्रतिदिन भोजन के साथ इसकी आवश्यकता नहीं होती है। तो जल में घुलनशील जो विटामिन होते हैं उसको हमें प्रतिदिन लेने की आवश्यकता होती है और वसा में घुलनशील जो विटामिन होते हैं उसको हमको प्रतिदिन लेने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ये वसा ऊतक में संचित रहता है। ओके, तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये राइट हो जाएगा। जल में घुलनशील जो विटामिन है वो आवश्यकता से अधिक मात्रा यूरिन के साथ उत्सर्जित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जल में घुलनशील और नाइट्रोजन युक्त सर्वप्रथम ज्ञात विटामिनों को किस नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन विटामिन बी, सेकंड है विटामिन बी सिक्स, थर्ड है विटामिन बी टू, फोर्थ है विटामिन बी फाइव। तो आपको बताना है कि जल में घुलनशील और नाइट्रोजन युक्त जो सर्वप्रथम सबसे पहले ज्ञात विटामिन कौन सा था। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो जल में घुलनशील और नाइट्रोजन युक्त जो सर्वप्रथम ज्ञात विटामिन था वो विटामिन बी था।
और बाद में लगभग तेरह और विटामिनों की खोज हुई, तब इन सबको मिला के बी कॉम्प्लेक्स नाम दे दिया गया। और इनमें कुछ समानताएं भी पाई जाती हैं, जिसमें सभी जो विटामिन होते हैं सभी कोएंजाइम का निर्माण करते हैं। और इसमें से लिपोइक अम्ल को छोड़कर सभी सभी जो विटामिन है वो जल में घुलनशील हैं, मतलब जल में विलय हैं। और इनमें से अधिकांश विटामिन जो है खटीर खमीर और यकृत में उपलब्ध हो जाते हैं। और इनका जो संश्लेषण होता है ये आंतरीय सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। ओके, तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। विटामिन बी जो है जल में घुलनशील और नाइट्रोजन युक्त सर्वप्रथम ज्ञात विटामिन का नाम है vitamin B. Okay, next question देखते हैं। निम्न में से बेरी बेरी के प्रमुख लक्षण हैं। बेरी बेरी के इसमें से प्रमुख लक्षण कौन से हैं? पहला ऑप्शन है हृदय पेशियों के क्षीण हो जाने से दिल की धड़कन बढ़ जाती है, बढ़ सकती है। सेकंड है अपच व कब्ज। थर्ड है तंत्रिका तंत्र और पेशियों का कार्य बिगड़ जाना है। तो कूट की सहायता से उत्तर देना है केवल दूसरा, केवल पहला तीसरा, केवल पहला दूसरा तीसरा, केवल दूसरा और तीसरा। तो बेरी बेरी नामक के प्रमुख लक्षण कौन से हैं? तो बेरी बेरी नामक जो रोग होता है ये थायमिन विटामिन बी वन की कमी से होता है, बी वन की कमी से होता है। और विटामिन बी वन या थायमिन जो है ये फंक ने सन, कोई एक वैज्ञानिक है फंक ने सन 1912 में चावल के छीलन से तैयार किया था। और इसकी जो आणविक रचना है ये विलियम्स ने सन 1930 में ज्ञात की। और इसके शुद्ध रवे से, रवा जो था इसे जैनसन ने तैयार किया था। और थायमिन को शोथ रोधी या येल्यूरिन की भी संज्ञा दी जाती है। और यह जो मुख्यतः अनाज के छिलकों में, मांस, मेवा, सोयाबीन, मछली और अंडों में मिलता है। और हमारा जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र ऊर्जा के लिए लगभग पूरी तरह कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म पर निर्भर करता है। और विटामिन बी वन की कमी से तंत्रिका तंत्र और पेशियों का कार्य बिगड़ जाता है, जिसके कारण हम लकवे के भी शिकार हो सकते हैं। और हृदय पेशियों के क्षीण हो जाने से दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है। अपच और कब्ज भी इसके लक्षण हैं। और इन सारे लक्षण को मिलाकर बेरी बेरी रोग बन जाता है। तो आपको आंसर पता चल गया होगा कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। हृदय पेशियों के क्षीण हो जाने से दिल की धड़कन बढ़ जाती है, ये भी राइट है। अपच और कब्ज की समस्या भी होती है। तंत्रिका तंत्र तथा पेशियों का कार्य भी बिगड़ जाता है। बेरी बेरी के प्रमुख लक्षण हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ये राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन बी टू के कमी के प्रमुख लक्षण। विटामिन बी टू के कमी के प्रमुख लक्षण कौन कौन से हैं आपको बताना है। पहला ऑप्शन है कमजोर पाचन शक्ति, सेकंड है त्वचा व आंखों में जलन, थर्ड है सिर दर्द व दिमागी क्षीणता, फोर्थ है नासिका पर पपड़ीदार त्वचा। कूट की सहायता से उत्तर देना है। केवल पहला, तीसरा, चौथा, केवल दूसरा, चौथा, एक दो तीन, एक दो चार, एक दो तीन चार। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। Vitamin B two. Vitamin B two को राइबोफ्लेविन भी कहते हैं।
इसका जो रासायनिक नाम होता है वो राइबोफ्लेविन होता है। और विटामिन बी टू जो होता है ये गहरे पीले रंग का होता है और ऑक्सीकरण मेटाबॉलिज्म या अपचयन में भाग लेने वाले सह एंजाइम एफ ए डी और एफ एम एन का एक घटक होता है। एफ ए डी जो होता है ये फ्लेविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड और एफ एम एन जो होता है ये फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड होता है, इसका एक घटक होता है। और यह जो है वृद्धि और स्वास्थ्यवर्धक होता है। इसके जो मुख्य स्रोत हैं वो पनीर है, अंडा है, ईस्ट है, हरी पत्तियाँ, जिगर, मांस, दूध आदि में ये मिलता है। और इनकी कमी से मुंह के कोड़ फट जाते हैं, जिससे किलोसिस नामक रोग हो जाता है। किलोसिस नामक रोग होता है जब ओठ के किनारे का हिस्सा फट जाता है या स्वेलिंग हो जाता है तो किलोसिस नामक रोग हो जाते हैं। और इनकी कमी से कमजोर कमज़ोर पाचन शक्ति कमज़ोर पाचन शक्ति भी हमारी कमज़ोर हो जाती है। त्वचा और आँखों में जलन होता है, सिर दर्द होता है और दिमागी क्षीणता भी होती है और हमारे सोचने समझने की शक्ति भी कमज़ोर हो जाती है और नाक तथा त्वचा पे पपड़ीदार पपड़ी पड़ जाते हैं। नाक पर जो स्किन होता है उस पर पपड़ीदार बन जाते हैं। तो आपको बताना कौन सा ऑप्शन इसमें राइट होगा, जल्दी से कमेंट कीजिए। आपको आंसर पता चल गया, आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। एक दो तीन चार, ये सारे लक्षण जो हैं आपके विटामिन बी टू के हैं। कम पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाएगी, त्वचा आंखों में जलन होगा, सिर दर्द व दिमागी क्षीणता भी है और नास नासिका मतलब नाक पर पपड़ीदार त्वचा भी बन जाएगी। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन पीपी के नाम से किसे जाना जाता है? बताना है कि विटामिन पीपी के नाम से किसे जाना जाता है। Vitamin B three, vitamin B five, एक व दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो जल्दी से आंसर दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। <clears throat> तो विटामिन बी थ्री को जो है इसे नियासिन या विटामिन पीपी भी कहते हैं और इसे निकोटिक अम्ल भी कहते हैं। यह जो है ये ऑक्सीकरण मेटाबॉलिज्म में भाग लेने वाला एनएडी तथा एनएडीपी नामक सह एंजाइम का एक घटक होता है और इसका जो मुख्य स्रोत होता है ये ताज़ा मांस, जिगर, मछली, अंडा, दूध, मटर, मेवा और फलियां होता है। और इनकी कमी से पेलाग्रा रोग हो जाता है। पेलाग्रा रोग में जो होता है वो जीभ और त्वचा पर दाने पड़ जाते हैं और पपड़ियाँ निकल आती हैं और पाचन शक्ति भी कमज़ोर हो जाता है, जिससे अतिसार हो जाता है और तंत्रिका तंत्र के क्षीण हो जाने से हम पागलपन तक हो सकता है इसमें। तो ये सारे लक्षण आपके विटामिन बी थ्री के हैं। तो विटामिन पीपी के नाम से किसे जाना जाता है? विटामिन बी थ्री को जाना जाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन बी फाइव के कमी के प्रमुख लक्षण हैं।
आपको बताना बी फाइव के कमी के प्रमुख लक्षण कौन कौन से हैं। मंद मंद बुद्धि, हाथ पैर में शून्यता, थकावट, जनन क्षमता कम हो जाना। तो कूट की सहायता से उत्तर देना, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? केवल एक दो तीन, केवल दो चार, केवल दो तीन चार, एक दो तीन चार। तो जल्दी से आंसर दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो vitamin B five, vitamin B five को पैंटोथेनिक एसिड भी कहते हैं और यह सभी प्रकार के जो पोषक पदार्थों के ऑक्सीकरण मेटाबॉलिज्म में भाग लेने वाले महत्वपूर्ण सह एंजाइम ए का घटक होता है और यह सभी प्रकार के खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं। लेकिन जो जिगर है, गुर्दा है, अंडा, मांस, दूध, मूंगफली, गन्ने, अनाज, शकरकंदी में ये कुछ अधिक मात्रा में पाए जाते हैं और इनकी कमी तो प्रायः शरीर में होती नहीं है, लेकिन कभी-कभी हो जाती है। और जब कमी होती है तो चर्म रोग हो जाता है, मंद बुद्धि हो जाती है, हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, थकावट आती है, बाल सफ़ेद हो जाता है और जनन क्षमता भी कम हो जाती है। तो आपका कौन सा ऑप्शन, मंद बुद्धि, ये भी आपका राइट है। हाथ पैर में शून्यता, ये भी हो जाता है और थकावट, ये भी इसके लक्षण हैं। जनन क्षमता कम होना, ये भी इसके लक्षण हैं। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है ये राइट हो जाएगा, एक दो तीन चार। विटामिन बी फाइव की कमी के प्रमुख लक्षण हैं मंदबुद्धि, हाथ पैर में शून्यता, थकावट, जनन क्षमता कम हो जाना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अनाज के छिलके में मुख्यतः कौन सा विटामिन पाया जाता है? पहला ऑप्शन है पायरिडॉक्सिन, सेकंड है थायमिन, थर्ड है एक व दो दोनों, फोर्थ है ना तो एक ना तो दो। तो आपको बताना है आज अनाज के छिलके में कौन सा विटामिन पाया जाता है। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो अनाज के छिलके में मुख्यतः थायमिन या विटामिन बी वन पाया जाता है, विटामिन बी वन पाया जाता है। और विटामिन बी वन को थायमिन भी कहते हैं। फंक ना फंक नामक जो वैज्ञानिक थे 1912 में और विटामिन बी वन को चावल के छीलन से तैयार किया था। तो आपको कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये राइट हो जाएगा। अनाज के छिलके में मुख्यतः थायमिन नामक विटामिन पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन एच के नाम से किसे जाना जाता है? विटामिन एच के नाम से किस किसको जाना जाता है? पहला ऑप्शन है थायमिन, सेकंड ऑप्शन है राइबोफ्लेविन, थर्ड है नियासिन, फोर्थ है बायोटिन। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो थायमिन जो है विटामिन बी वन को कहते हैं, राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू को कहते हैं, नियासिन विटामिन बी थ्री को कहते हैं और विटामिन बी सेवन को बायोटिन कहते हैं। तो ये बायोटिन जो होता है इसे विटा, विटामिन बी सेवन भी कहते हैं। यह ग्लाइकोजन, वसी अम्लों, अमीनो अम्लों तथा पिरिमिडीन के संश्लेषण में भाग लेने वाले एंजाइम का सहएंजाइम है और यह मुख्यतः सब्जी, फल, गेहूं, चॉकलेट, अंडों, मूंगफली, मांस आदि में मिलता है और आंत में बैक्टीरिया भी इसका संश्लेषण करते हैं और इनकी कमी से जो है त्वचा रोग, बालों का झड़ना, कमजोरी हो जाता है। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। बायोटीन को ही विटामिन एच के नाम से भी जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मानव के आंत में निवास करने वाले जीवाणु किन किन विटामिनों का संश्लेषण करते हैं? Vitamin B one, vitamin B six, biotin B, vitamin seven और उपर्युक्त सभी। तो आपको इसमें से बताना है कौन कौन से हैं जो मानव के आंत में निवास करने वाले जीवाणु हैं। मानव के आंत में ही कौन से विटामिन निवास करते हैं, संश्लेषित करते हैं। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो विटामिन बी वन जो है ये भी आंत में बैक्टीरिया बैक्टीरिया में इनका संश्लेषण होता है। विटामिन बी वन जो है हमारा जो आंत है उसमें जो बैक्टीरिया है वो विटामिन बी वन का संश्लेषण करते हैं, विटामिन बी सिक्स का भी करते हैं और विटामिन सेवन का भी करते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। मानव के आंत में जो निवास करने वाले बैक्टीरिया हैं वो vitamin B one, vitamin B six, vitamin B seven का संश्लेषण करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस विटामिनों की कमी से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली तथा जनन क्षमता कम हो जाती है? पहला ऑप्शन है एस्कॉर्बिक एसिड, सेकंड है निकोटिक अम्ल, थर्ड है पायरिडॉक्सिन, फोर्थ है थायमिन। तो आपको बताना है कि किस विटामिन की कमी से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली और जनन क्षमता कम हो जाती है। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो आपका जो विटामिन सी है इसी को एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं और सबसे पहले इसी विटामिन की खोज हुई थी। विटामिन सी की खोज सबसे पहले हुई थी और इसका जो प्रमुख कार्य है ये ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखना और अंतरकोशीय पदार्थ के मैट्रिक्स, कोलेजन तंतुओं और हड्डियों के मैट्रिक्स और तथा दांतों के डेंटिन के निर्माण को समान अवस्था में बनाए रखने का है। और स्कर्वी में सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव जो होता है घावों के ना भरने के कारण होता है और इनके रोग का जो दूसरा प्रभाव होता है वो हड्डी या दांतों की वृद्धि रुक जाती है तथा हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और टूटी टूटी हड्डी का जो जुड़ना होता है वो कठिन हो जाता है। और तो इस प्रकार कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। और इसके अतिरिक्त ये शरीर की प्रतिरक्षा क्षमता और जनन क्षमता भी कम हो जाती हैं, पेशियां फटने लगती हैं, मसूड़े फूलने लगते हैं, दांत गिरने लगते हैं, खून की भी कमी हो जाती है, मल के साथ खून भी आने लगता है, जोड़ों में सूजन हो जाता है, तीव्र बुखार हो जाता है। और विटामिन सी के जो मुख्य स्रोत हैं वो नींबू है, संतरा है, मौसमी है, टमाटर है, हरी मिर्च है, हरी सब्जियां हैं, आलू हैं और अनेक फल हैं। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, एस्कॉर्बिक एसिड या विटामिन सी की कमी से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली या जनन क्षमता कम हो जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संक्रमक संक्रमण रोधी विटामिन के नाम से किसे जाना जाता है? संक्रमण रोधी विटामिन के नाम से किसे जाना जाता है? जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा।
Vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin E. तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो विटामिन ए जो होता है इसकी कमी से शिशुओं में वृद्धि रुक जाती है और ग्रंथियां निष्क्रिय हो जाती हैं और नर सदस्यों में जनन क्षमता भी कम हो जाती है और गुर्दों में पथरी भी आ जाती है विटामिन ए की कमी से। और कमज़ोर जो एपिथेलियम स्तर पर जीवाणु आदि का संक्रमण भी हो जाता है, इसीलिए विटामिन को, विटामिन ए को संक्रमण रोधी विटामिन भी कहते हैं। और विटामिन ए की कमी से आपको पता है कि रतौंधी नामक रोग हो जाते हैं, त्वचा, कॉर्निया आदि की कोशिकाएं सूखने लगती हैं। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, विटामिन ए। विटामिन ए जो है ये संक्रमण रोधी विटामिन के नाम से जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस विटामिन की कमी से ऑस्टियोमलेशिया ऑस्टोमलेशिया नामक रोग हो जाता है? Vitamin D, vitamin C, vitamin E, vitamin A. तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। किस विटामिन की कमी से ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग हो जाता है? तो विटामिन डी की कमी से ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग हो जाता है। विटामिन जी डी जो होता है ये जंतुओं में दो प्रकार के विटामिन होते हैं, कैल्सी कोलीकैल्सीफेरॉल, आर्गोकैल्सीफेरॉल। कोलीकैल्सीफेरॉल का जो संश्लेषण होता है ये जंतु स्वयं अपनी त्वचा कोशिकाओं में सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल नामक पदार्थ से करते हैं और इस क्रिया में सूर्य प्रकाश की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव में होती है, इसीलिए इन्हें धूप का विटामिन भी कहा जाता है। और जो कोलीकैल्सीफेरॉल है ये मुख्यतः मक्खन, जिगर, गुर्दों, अंडों की जर्दी, मछली के तेल में मिलता है। और आर्गोकैल्सीफेरॉल का जो संश्लेषण होता है ये सूर्य प्रकाश की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव से आर्गोस्टाल नामक पदार्थ की इष्ट कोशिकाओं से करते हैं। और यह विटामिन जो है आहारनाल में भोजन के भोजन से फास्फोरस और कैल्शियम के अवशोषण तथा अस्थि निर्माण के लिए भी आवश्यक होता है। और वयस्कों में इसकी कमी से हड्डियां क्षीण और लचीली हो जाती हैं। इस दशा को ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग कहा जाता है। तो आपको ऑप्शन पता चल गया, आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ये राइट हो जाएगा, vitamin D. Okay, next question देखते हैं। सूर्य की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव से सर्वप्रथम त्वचा कोशिकाओं में किस प्रोविटामिन का निर्माण होता है? पहला option seven D hydrocholesterol, second है फाइव डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल, थर्ड है एक व दो दोनों, फोर्थ है ना तो एक ना तो दो। तो जल्दी से आंसर दीजिए कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा। अभी मैंने आपको ऊपर ही बताया, अगर आप लोग ध्यान से डिटेल सुने होंगे तो इसका आंसर देने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो विटामिन डी जो होता है, अभी मैंने बताया विटामिन डी में जो है जंतुआ दो, जंतुएं दो सक्रिय विटामिन डी होते हैं, कोलीकैल्सीफेरॉल, आर्गोकैल्सीफेरॉल। कोलीकैल्सीफेरॉल जो होते हैं इसका संश्लेषण जंतु स्वयं अपनी त्वचा कोशिकाओं से सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल नामक पदार्थ से करते हैं और यह क्रिया जो है सूर्य प्रकाश की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव से होती है, इसीलिए इन्हें धूप का विटामिन भी कहते हैं। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल जो है ये सूर्य की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव से सर्वप्रथम त्वचा कोशिकाओं में इसका निर्माण होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरीर में कैल्शियम एवं फास्फोरस के अवशोषण एवं उपयोग को कौन सा विटामिन नियमित करता है? पहला ऑप्शन विटामिन ए, सेकंड है विटामिन बी, थर्ड है विटामिन सी, फोर्थ है विटामिन के। तो जल्दी से कमेंट कीजिए, इसका भी मैंने आंसर ऊपर डिटेल में बता दिए हैं। तो जल्दी से कमेंट कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो विटामिन डी जो होता है ये आहार नाल में भोजन से फास्फोरस तथा कैल्शियम के अवशोषण और हड्डी निर्माण के लिए आवश्यक होता है और ये दांतों और हड्डियों के स्वरूप और विकास में महत्वपूर्ण होते हैं। इनकी कमी से बच्चों में सूखा रोग हो जाता है, जिससे हड्डियां क्षीण हो जाती हैं, लचीली व टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर इसमें देखिए मिस प्रिंट है, यहाँ डी बी नहीं होगा, यहाँ डी होगा, तो आपका विटामिन डी हो जाएगा। विटामिन डी की कमी से शरीर में कैल्शियम फास्फोरस के अवशोषण और उपयोग को नियमित करता है। विटामिन डी जो है ये कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण को नियमित करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीलियक रोग, सीलियक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? सीलियक नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? जल्दी से कमेंट कीजिए। Vitamin D, D two, vitamin B three, vitamin B one, vitamin D three. तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? सीलियक नामक रोग। तो विटामिन डी के अभाव में जो है ये टिटैनी रोग हो जाता है, जिसमें कैल्शियम का उत्सर्जन बढ़ जाता है, और विटामिन डी थ्री के अभाव में सीलियक रोग हो जाता है और इसमें जो है अस्थियाँ, विकृतियाँ तथा बौनापन विकसित हो जाता है। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड फोर्थ जो है राइट हो जाएगा, vitamin D three. Okay, next question देखते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन, बांझपन रोधी विटामिन का रासायनिक नाम क्या है? बांझपन रोधी विटामिन का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरॉल, कैल्सीफेरॉल, एक व दो, दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। बांझपन जो होता है ये टोकोफेरॉल होता है, टोकोफेरॉल होता है। इसमें जो है ये विटामिन ई को का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। विटामिन ई जो होता है ये कोशाकला की सुरक्षा, जनिक एपिथेलियम की वृद्धि और पेशियों की क्रियाशीलता में सहायक होता है और यह मुख्यतः तेल, गेहूं, सोयाबीन और अंडों की जर्दी में मिलते हैं। इनकी कमी से पुरुष व स्त्री दोनों में बांझपन उत्पन्न हो जाते हैं और पुरुष में शुक्राणु एवं शुक्रजन शुक्रजनन नलिकाएं जो होती हैं प्रभावित हो जाती हैं, जबकि स्त्रियों में निषेचन के कुछ समय बाद भ्रूण नष्ट हो जाते हैं। इससे बांझपन रोधी विटामिन भी कहा जाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ये राइट हो जाएगा, टोकोफेरॉल। तो इस प्रकार फ्रेंड आज का क्वेश्चन आप लोगों को अच्छा लगा होगा और एंजॉय के साथ आप लोग क्वेश्चन भी सॉल्व किए होंगे। ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी ना किसी एग्जाम्स में आए हुए हैं, इसीलिए आप लोग वीडियो को ध्यान से देखा करें और बार बार रिवीजन किया करें। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के तहत। तब तक के लिए thank you so much all friends.